Hello everyone, welcome to study I Q. Study I Q के इस वीडियो में हम करेंगे Jharkhand PCS का एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का सेट नंबर पाँच। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। झारखंड में चिक ब्रीडिंग सेंटर कहाँ पे लगाए जाएंगे? राइट, चिक ब्रीडिंग सेंटर क्या होता है ये हिंदी में इसे बोलते हैं चूजा, चूजा प्रजनन केंद्र। जो मुर्गी का बच्चा होता है उसे चूजा बोलते हैं, अंग्रेजी में चिक। तो चूजा प्रजनन केंद्र जो है, चिक ब्रीडिंग सेंटर, ये झारखंड में कहाँ लगाए जाएंगे? खूंटी, हजारीबाग, रांची या बोथ ए एंड बी, यानी कि खूंटी और हजारीबाग दोनों। तो आंसर है इसका खूंटी और हजारीबाग दोनों, यानी both A and B. Khunti में लगेगा और खूंटी जो है ये अर्जुन मुंडा की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, जो हमारे जनजातीय मामलों के मंत्री भी हैं और भारतीय तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष भी हैं। और हजारीबाग में एक जगह है जिसे बोलते हैं गोरिया कर्मा, गोरिया कर्मा, वहां पे लगेगा चूजा प्रजनन केंद्र यानी चिक ब्रीडिंग सेंटर। दो जगह लगेगा, खूंटी में और गोरिया कर्मा में। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दो कोविड सर्किट कॉरिडोर इनॉग्रेट करे हैं। दो कोविड सर्किट कॉरिडोर, जिससे ऑक्सीजन की कमी ना हो। तो ये जो दो कॉरिडोर हैं ये कहाँ पे बने हैं, इनके नाम क्या हैं? तो याद रखिए दो कॉरिडोर बनाए गए हैं क्योंकि ऑक्सीजन की डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो उसको टैकल करने के लिए एक कॉरिडोर है रांची जिले का कॉरिडोर, तो एक है रांची और दूसरा है ईस्ट सिंहभूम। तो आंसर है इसका ऑप्शन ए, रांची और ईस्ट सिंहभूम, ये दो कॉरिडोर बने हैं। तो रांची वाला जो कॉरिडोर है उसमें कौन-कौन सी जगह होंगी? उनमें है रांची, गुमला, सिमडेगा, लोहारडागा, खूंटी, रामगढ़ और लतेहार डिस्ट्रिक्ट। और जो ईस्ट सिंहभूम वाला है उसमें जमशेदपुर है, सरायकेला खरसवां है, चाईबासा डिस्ट्रिक्ट वगैरह ये सब हैं। तो दो सर्किट बनाए गए हैं, दो कोविड सर्किट कॉरिडोर बनाए गए हैं, एक रांची और एक ईस्ट सिंहभूम। इनमें से कौन सा संगठन है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, संगठन है जो झारखंड में, झारखंड में जो अंडरग्राउंड माइंस हैं वहां पे सिल्क कल्टीवेशन को प्रमोट करने के लिए अर्जुन और आसान के पेड़ लगाएगा? एक अर्जुन पेड़ होता है और एक आसान पेड़ होता है, तो अर्जुन और आसान के पेड़ लगाए जाएंगे झारखंड में कोयले की खदानों में। ये कौन करेगा? खादी और ग्राम उद्योग आयोग, BCCL, jute board of India या हमारा कपड़ा मंत्रालय। तो याद रखिए इसे करेगा बीसीसीएल। बीसीसीएल किसे बोलते हैं? भारत कोकिंग कोल लिमिटेड, एक कंपनी है Bharat coking, K O C O K I N G, Bharat coking coal limited. और ये जो कंपनी है ये बेसिकली कोल इंडिया लिमिटेड की ही एक सब्सिडरी कंपनी है।
तो इसकी अभिभावक कंपनी है कोल इंडिया लिमिटेड, जो आप जानते हैं महारत्न कंपनी है, और इस कंपनी के चेयरमैन हैं प्रमोद अग्रवाल। आज की तारीख में भारत में 10 महारत्न कंपनी है, उनमें से एक है कोल इंडिया लिमिटेड। तो कोल इंडिया लिमिटेड की बहुत सारी कंपनियां हैं, उनमें से एक है बीसीसीएल, और ये क्या करेगी, जो अंडरग्राउंड माइंस हैं झारखंड में, वहाँ पे सिल्क कल्टीवेशन को प्रमोट करेगी। अब सवाल ये है कि ये पेड़ लगाने से सिल्क कल्टीवेशन कैसे होगा? देखिए, जो रेशमी कीड़े होते हैं, रेशमी कीड़े, इनको पालना जो होता है उसे सेरीकल्चर कहा जाता है, सेरीकल्चर। तो रेशमी कीड़े जो पलते हैं अर्जुन के पेड़ पे और असान के पेड़ पे बहुत अच्छे पलते हैं। ये जो कीड़े हैं अर्जुन और असान के पेड़ों पे रहते हैं, वहाँ पे इनके काफ़ी अच्छा जो है टसार सिल्क मिलता है, काफ़ी अच्छा टसार सिल्क सुना है आपने, एक तरह का रेशम होता है टसार सिल्क। तो जब ये कीड़े बड़े होते हैं तो इनसे सिल्क मिलता है। तो तैंतीस हज़ार लगभग पौधे लगाए जाएंगे और ये जब पेड़ बनेंगे तो इन पे फिर रेशमी कीड़ों को पालना आसान हो जाएगा। तो ये सोच है बीसीसीएल की ऐसा करने के पीछे, समझ में आया। और ये जो अंडरग्राउंड माइन है कहाँ पे है जहाँ पे ये पेड़ लगेंगे, तो अभी के लिए ये धनबाद में लगेंगे, अभी के लिए धनबाद में लगेंगे, राइट। और अर्जुन और असान के जो पेड़ हैं वो झारखंड में बहुत ज़्यादा मिलते हैं ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स में, खासतौर पे वेस्ट सिंहभूम में, ईस्ट सिंहभूम में और खुंटी में। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। कौन सा मोबाइल ऐप है जो झारखंड की सरकार ने लॉन्च करा है जिससे जो गरीब ट्राइबल लोग हैं वो भी अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं दवाई पाने के लिए, वैक्सीन के लिए। अभी दो वैक्सीन इंडिया में लग रही हैं, आप जानते होंगे, एक तो कोविशील्ड है और दूसरी है कोवैक्सीन। कोविशील्ड को बनाया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो पुणे में है, और कोवैक्सीन को बनाया है भारत बायोटेक ने, और भारत बायोटेक जो है वो हैदराबाद में है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? अदार पूनावाला, मिस्टर अदार पूनावाला। और भारत बायोटेक कंपनी के चेयरमैन भी एग्जाम में जरूर आएंगे और इनका नाम है डॉक्टर कृष्णा एला, डॉक्टर कृष्णा एला। इसके अलावा जो रूस की दवाई है वो भी भारत में अब लगाई जा रही है, जिसका नाम है स्पुतनिक वी। स्पुतनिक वी भी लगाई जा रही है इंडिया में। तो ये तीसरी दवाई है जो अप्रूव की गई थी। तो कौन सा मोबाइल ऐप है जो झारखंड की सरकार ने लॉन्च करा है? इसका नाम है झारविन। झारविन। सरकार का यह कहना है कि कोविन जो है ये ट्राइबल लोग वगैरह उतना डिजिटल समझते नहीं, तो कोविन ऐप पे वो अपने आप को रजिस्टर नहीं कर सकते। तो झारविन पे कैसे करेंगे? देखिए झारविन पे बड़ा आसान है, उनको बस कॉल करना है कॉल सेंटर पे, सरकारी कॉल सेंटर है उन पे कॉल करना है, और वहाँ पे फिर वो लोग जो डिजिटली उतने साक्षर नहीं हैं वो भी दवाई केंद्रों पे अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इतना ही नहीं, वो सिंपल जिस भी दिन दवाई के केंद्र खुले हैं वहाँ पे जा सकते हैं बिना रजिस्टर करे, और वहाँ जाके वो फिर इस झारविन ऐप के थ्रू पंजीकरण करा के वहीं की वहीं दवाई ले सकते हैं। तो ट्राइबल लोगों के लिए बहुत आसान कर दिया है झारखंड की सरकार ने अपने आप को रजिस्टर कराना। तो इसका नाम है झारविन।
संगीता सोरेन ये खबरों में रही अभी अभी, ये कौन से खेल खेलती हैं, कौन सा खेल से संबंध है, इनका जो खेल है वो क्या है? याद रखिए संगीता सोरेन जो हैं ये एक फुटबॉल खिलाड़ी हैं, फुटबॉल खिलाड़ी हैं। और ये खबरों में क्यों रही इतनी? क्योंकि ये एक नेशनल लेवल की खिलाड़ी रही हैं, ठीक है ना, नेशनल लेवल की खिलाड़ी हैं। इनफैक्ट अंडर 18 में तो इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेला है, लेकिन अभी क्या हुआ, इनकी जो आर्थिक स्थिति है बहुत ज़्यादा दयनीय हो गई, तो इनको जो ईंट की भट्टी है उसमें काम करना पड़ा और ये बात मीडिया में आ गई। इनका जो गांव है वो है बनसमुरी, इनके गांव का नाम है बनसमुरी और ये बागमारा में आता है धनबाद में, बागमारा ब्लॉक धनबाद में। तो ये ईंट की भट्टी में काम कर रही थी, फिर मीडिया ने इनको हाईलाइट करा, काफ़ी ज़्यादा एक शोर मचा कि कैसे एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का खिलाड़ी इतना मजबूर हो गया कि वो ईंट की भट्टी में काम कर रहा है, जिसे बोलते हैं ब्रिक क्लिन वर्कर बन गई थी ये। तो फिर सरकार ने इनकी मदद करी और फिर इनको जो है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने भी इनकी मदद करी और फाइनली फिर ये अब और अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट खेलेंगी। तो ये खबरों में काफ़ी रही थी संगीता सोरेन, ये फुटबॉल खिलाड़ी हैं और धनबाद से हैं। जयपाल सिंह मुंडा ये एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी थे जिन्हें ऑक्सफोर्ड ब्लू का पुरस्कार मिला था। ऑक्सफोर्ड ब्लू ये इन्हें 1925 में मिला था। तो इनका संबंध कौन से खेल से था? जयपाल सिंह मुंडा, याद रखिए ये बहुत ही महान हॉकी खिलाड़ी थे, बहुत ही महान हॉकी खिलाड़ी थे और इनकी 118वीं जयंती मनाई गई थी अभी अभी। तो उस पर अब तो ये नहीं है ऑब्वियसली, इस दुनिया में नहीं है, लेकिन जो हेमंत सोरेन है वो इनके घर गए थे। और जयपाल सिंह मुंडा ये मुंडा ट्राइबल फैमिली से हैं, इनका जन्म खूंटी सब डिवीजन में हुआ था। खूंटी वैसे अब डिस्ट्रिक्ट बन गया है, लेकिन पहले खूंटी रांची में ही था। तो खूंटी सब डिवीजन जो उस वक्त रांची डिवीजन में, रांची में आता था, एक सब डिवीजन था रांची का, अब तो खैर अलग डिस्ट्रिक्ट है खूंटी। तो वहाँ पे इनका जन्म हुआ था और इन्हें प्रमोद पहा भी कहा जाता था। जयपाल सिंह मुंडा को प्रमोद पहा भी कहा जाता था। ये हॉकी के महान खिलाड़ी थे और खुद मुख्यमंत्री अभी इनके घर गए थे, इनको फूलों की जो श्रद्धांजलि है वो अर्पित करी थी। झारखंड की सरकार ने कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च करा है जिससे कक्षा 9 से लेकर कक्षा 12 तक के बच्चे घर बैठे ही पढ़ सकें, उनको क्लासरूम लाइक एजुकेशन एक्सपीरियंस मिले उनके घर पे ही। बहुत सारे स्कूल बंद हैं, बच्चों की पढ़ाई खराब ना हो, इसके लिए झारखंड की सरकार ने दो मोबाइल ऐप लॉन्च करे। एक का नाम है लर्निटिक और एक का नाम है डिजी स्कूल। तो आंसर क्या होगा? देखिए डिजी स्कूल जो ऐप है ये स्कूल नाम से पता चल रहा है तो छोटे बच्चों के लिए है, तो कक्षा 1 से लेकर कक्षा 8 तक के बच्चों के लिए है डिजी स्कूल। और लेकिन यहाँ पे कक्षा एक, एक से आठ नहीं पूछा, यहाँ से कक्षा 9 से कक्षा 12 पूछा है। तो कक्षा 9 से कक्षा 12 वालों के लिए जो ऐप है वो है लर्निटिक। तो इसका आंसर हो जाएगा लर्निटिक, लर्निटिक। और 75 लाख बच्चे हैं जिन्हें quality education in mobile app की मदद से मिल रही है।
झारखंड ग्रामीण मेला, इसका आयोजन किया गया 2021। झारखंड ग्रामीण मेला ये इसलिए लॉन्च किया गया था जिससे झारखंड के जो बुनकर हैं, जो कलाकार हैं, आर्टिस्ट हैं, जो स्वयं सहायता समूह यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं और जो दूसरे छोटे उद्यमी हैं वो अपने जो उत्पाद हैं उनकी प्रदर्शनी कर सकें इस मेले में। झारखंड ग्रामीण मेला, इसका आयोजन किसने किया? तो याद रखिए ये मेला 4 दिन तक चला था और ये 20 मार्च तक चला था, मतलब 16 से 20 मार्च तक आयोजित किया गया था, 16 से 20 मार्च 2021, और इसका आयोजन किया था नाबार्ड ने। तो आंसर है NABARD, national agriculture bank for rural development. ये नाबार्ड बना था 12 जुलाई 1982 को। और नाबार्ड के चेयरमैन कौन है अभी? Mister Chintala Govinda Rajulu, mister Chintala Govinda Rajulu. Jharkhand में कौन सा इंस्टीट्यूट है, कौन सा संस्थान है जहां पे एक केंद्र बना है जिसका नाम है Birsa Munda centre for tribal studies? ठीक है, जनजातीय मामलों की पढ़ाई करने के लिए, जनजातीय शोध करने के लिए और जनजा-, जनजातीय ट्राइबल स्टडीज करने के लिए Birsa Munda centre for tribal affair इसका नाम रखा गया है। ये कौन सा इंस्टीट्यूट है? IIM Ranchi, XLRI Jamshedpur, BIT Mesra या आईआईटी धनबाद? तो याद रखिए इसका आंसर है आईआईएम रांची, भारतीय प्रबंधन संस्थान, Indian institute of management Ranchi, यहाँ पे बना है Birsa Munda centre for tribal affair. Jharkhand का कौन सा शहर है जो झारखंड का पहला सोलर सिटी बनेगा? सोलर सिटी बनेगा झारखंड का पहला, ये बजट में घोषणा की गई थी 2021 के बजट में। और इसमें उनका ये कहना है सोलर सिटी बनाने का मतलब ये होगा कि इस शहर को हम पूरी तरह से सोलर बना दें, पूरी तरह से सोलर बना दें और यहाँ पे हर चीज़, चाहे वो कृषि हो चाहे वो घरेलू इस्तेमाल हो, सब कुछ सूर्य ऊर्जा से हो। तो झारखंड की पहला, पहली सोलर सिटी कौन सी बनेगी? यहाँ पे घरेलू से लेके कृषि कार्य तक सब में सौर ऊर्जा का इस्तेमाल होगा। ये है गिरिडीह। तो गिरिडीह जो है ये झारखंड का पहला सोलर सिटी बनेगा। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सी योजना झारखंड की सरकार ने शुरू करी है जिसमें जो शहरी इलाके हैं यानी अर्बन एरिया, उनमें पौधे लगाए जाएंगे? ये भी बजट में अनाउंस किया गया था। इस योजना का नाम क्या है? तो याद रखिए झारखंड राज्य में जो शहरी इलाके हैं उन्हें हरा भरा करने के लिए ये योजना है और इसका नाम है शहरी की वानिकी योजना। शहरी वानिकी योजना, शहरी वानिकी योजना जो है इसकी शुरुआत की गई है। इस योजना के तहत पूरे झारखंड के जो शहरी क्षेत्र हैं उनमें जो भी भूमि उपलब्ध है या सड़क के किनारे पौधारोपण किया जाएगा, पेड़ लगाए जाएंगे। इतना ही नहीं, शहरी क्षेत्रों में जो पार्क बने हुए हैं उनका रखरखाव भी किया जाएगा। और क्योंकि पार्क आप जानते हैं कितने इंपॉर्टेंट हैं आजकल, जो आम जन होते हैं, कॉमन पीपल हैं, आम नागरिक, उनको प्राकृतिक वातावरण के साथ साथ मनोरंजन के साधन भी उपलब्ध वहाँ पे करवाए जाएंगे। और झारखंड की वो नदियाँ जिनके किनारे अभी पौधारोपण नहीं किया गया है, उन सभी नदियों के किनारे पौधारोपण किया जाएगा। तो ये योजना है शहरी वानिकी योजना, अभी शुरू की गई है मार्च 2021 में।
झारखंड में एक मिल्क पाउडर प्लांट बनेगा जिससे किसानों की, डेयरी किसानों की मदद की जा सके। कहाँ पे बनेगा? बड़ा अच्छा सवाल है ये भी। देखिए कोविड के समय में क्या हुआ, कोविड के समय में ये हुआ कि वो किसान जो जानवर पालते हैं, जो मवेशी पालते हैं, जो दूध का व्यवसाय करते हैं, इनको हम डेयरी किसान कह सकते हैं। तो जो डेयरी किसान हैं, जब इन्होंने अपने पशुओं का दूध निकाला तो वो दूध जो है बिका नहीं बाजार में, क्योंकि कौन खरीदेगा, लॉकडाउन है। झारखंड की जो मेधा डेयरी है, झारखंड की जो डेयरी है जिसका नाम है मेधा डेयरी, और बिहार की जो डेयरी है जिसका नाम है सुधा डेयरी, झारखंड की मेधा डेयरी और, और बिहार की सुधा डेयरी, इन्होंने दूध की मांग कम होने के बाद किसानों से दूध का उठाव करना बंद कर दिया कि किसानों से दूध जो है हम नहीं उठाएंगे, नहीं लेंगे। तो किसानों के पास क्या हुआ, दूध को लंबे समय तक सहेज के रखने का कोई विकल्प नहीं था। किसान कहाँ रखेंगे, किसानों के पास फ्रिज भी नहीं है, कोल्ड स्टोरेज वगैरह भी नहीं है उतने, उतना दूध कहाँ रखेंगे, और ये दूध सड़ गया, बेकार हो गया, राइट। तो इससे अच्छा ये है, अगर दूध की मांग कम हो जाए और दूध का उत्पादन बहुत ज़्यादा हो जाए तो एक काम किया जा सकता है, उस दूध को आप पाउडर में कन्वर्ट कर दो। पाउडर बहुत लंबे समय तक जो है वो रखा जा सकता है। तो यही होगा इसमें मिल्क पाउडर प्लांट में, इसमें दूध को पाउडर में बदल दिया जाएगा और इस पाउडर का इस्तेमाल बाद में कई जगह से हो सकता है, कई तरह से किया जा सकता है। तो ये बनेगा रांची में, रांची में मिल्क पाउडर प्लांट जो है वो बनाया जाएगा। झारखंड राज्य में एक नए किचन, नई रसोइयां शुरू होगी जिनको नाम दिया जाएगा गुरुजी किचन। तो गुरुजी किचन जो है झारखंड में शुरू की जाएंगी, पूरे झारखंड में। तो इसमें गरीब लोगों को कितने रुपए में भोजन मिलेगा, कितने रुपए में खाना मिलेगा। और इसका नाम गुरुजी किचन क्यों रखा गया है? वो इसलिए रखा गया है क्योंकि अभी जो मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, उनके जो पिता हैं जिनका नाम है शिबू सोरेन, इनको प्यार से जो लोग हैं वो दिशोम गुरु बुलाते हैं, दिशोम गुरु या कुछ लोग गुरुजी भी कहते हैं, इसीलिए इनका नाम गुरुजी किचन रखा जाएगा। ये जो रसोइयां होंगी इनमें सिर्फ पाँच रुपए में जो है भोजन मिलेगा गरीब लोगों को। तो आंसर है रुपी फाइव। इससे पहले झारखंड में दाल भात योजना भी चल रही है जिसमें बहुत ही सस्ता भोजन गरीबों को दिया जाता है। तो ये दाल भात जो योजना है उसकी जो किचन है उनके अलावा होगी गुरुजी किचन। झारखंड के कौन से शहर में एक मेगा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट लगेगा? Again very very important question, बिल्कुल नई घोषणा है बजट में, मेगा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट। तो याद रखिए ये दुमका में होगा। दुमका जो जिला है वहां पे दो जगह है, दो प्रखंड क्षेत्र हैं। एक का नाम है मसलिया, मैं हिंदी में लिख रहा हूं ये मसलिया, और दूसरे का नाम है रानीश्वर। तो दुमका डिस्ट्रिक्ट में दो जगह हैं, एक का नाम है मसलिया और दूसरे का नाम है रानीश्वर। यहाँ पे ये सिंचाई सुविधा दी जाएगी इन्हें और इस योजना का नाम होगा Dumka mega lift irrigation project. इसमें बेसिकली करेंगे क्या वो, इसमें एक नदी बहती है वहां पे जिसका नाम है सिद्धेश्वरी नूनबिल। नदी का नाम भी आपको बिल्कुल याद रखना है, सिद्धेश्वरी सिद्धेश्वरी नून बिल। तो सिद्धेश्वरी नूनबिल नदी जो है इसमें चारों तरफ से बराज बना के इसका पानी इकट्ठा कर लिया जाएगा, जल भंडारण कर लिया जाएगा और इसके बाद इस जल को पाइपलाइन के जरिए पंपिंग सिस्टम से खेतों को उपलब्ध कराया जाएगा। ठीक है, इस परियोजना के बनने से मसलिया के लगभग 20,000 हेक्टेयर जमीन और रानीश्वर के लगभग 5,000 हेक्टेयर जमीन को सिंचित किया जा सकेगा। 1100 करोड़ रुपए का खर्चा इसमें होगा। बहुत बड़ी परियोजना है दुमका में। झारखंड में कौन सी ऐसी जगह है जिसे पर्यटन जोन के तौर पे विकसित किया जाएगा, यहां पे पर्यटन का विकास किया जाएगा? लुगुबुरु, राजरप्पा, जामतारा या बोथ ए एंड बी। तो याद रखिए इसका आंसर है both A and B, Luguburu और राजरप्पा। ये लुगुबुरु क्या है? लुगुबुरु जो है इसे लुगुबुरु घाटाबाड़ी धोरोमगाढ़ संताली आदिवासियों का धार्मिक स्थल है। तो जो संताली आदिवासी हैं जो भारत में बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा में रहते हैं मोस्टली, तो संताल, संथाल जो, जो आदिवासी हैं, जनजातीय लोग हैं, उनका ये धार्मिक स्थल है। ये बोकारो में है लुगुबुरु, बोकारो जिले के ललपनिया नाम की जगह में है। ठीक है, लुगुबुरु। और यहाँ पे बेसिकली जो संथाल हैं कार्तिक पूर्णिमा के दिन आते हैं, उनका यहाँ जुटान होता है, सब मिलते हैं यहाँ पे, और अपने जो इनके गुरु हैं जिनका नाम है आराध्य देव, जो है इनके इष्ट देव या आराध्य देव लुगुबुरु, गुरु का नाम था लुगुबुरु, तो उनकी पूजा करते हैं संथाली लोग। ठीक है, तो एक है लुगुबुरु जो बोकारो में ललपनिया नाम की जगह पे है, और दूसरा है राजरप्पा। राजरप्पा आप जानते होंगे, यहाँ पे एक जलप्रपात है, वाटरफॉल है, और ये एक धार्मिक स्थल भी है। कहाँ पे है ये? ये रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है राजरप्पा। तो लुगुबुरु और राजरप्पा दोनों का विकास किया जाएगा, दोनों को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा। ये घोषणा भी बजट में की गई। सो यह था हमारा झारखंड पीसीएस का एक्सपेक्टेड जो संभावित प्रश्न है उनका भाग 5। आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और मैं एक बार आपको ये भी बता दूं, हमारा झारखंड पीसीएस का जो कोर्स है उसको भी आप बाय कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में लिंक उसका दिया हुआ है। बहुत जल्दी आपसे मिलूंगा सेट नंबर 6 में। Thank you for watching study IQ.